हमारा रेसिप की है मैंगो मिल्क शेक मैंगो मिल्क शेक बनाने के लिए हमें जो चीज़े चाहिए मैंने एक आम लिया है आप देख सकते हैं कि मैंने चार चमच चीनी लिया और एक ग्लास मैंने दूद लिया है और यह चार पांच आइस क्यूब है अब इसे हम पील कर लेते हैं आप देख सकते हैं हमें मैंगो लिया है चील लेंगे इस तरीके से आप छिलने और आप कोशिश करें कि आपका आम जो हो वो मीठा हो इस तरीके से आप फील कर लें मेठा आम से बहुत ही अच्छा और मज़ेदार बनता है हमारा मैंगो शिक अगर यह बहुत ही हैल्डी भी होता है आम के दिनना भी आ चुके हैं तो आप इसे बनाएं और इंजोर करें आप देख सकते हैं तो इस तरीके से आप पूरा फील कर लें अच्छी तरीके से यह आप देख सकते हमारा फील हो चुका है अब हम इसको गूदर निकाल लेंगे इस तरीके से कट कर लेंगे इस तरीके से यह हमारा हो चुका है अब इसे हम छोटे-छोटे टुकडों में काट लेंगे ताकि इसे पीसने में असानी हो जाए और जब हम इसे पीसे तब आप एक बात धियान रखें कि इसके अंदर कोई भी लंक्स ना रहे वरना आपका मज़न ही आएगा खाने में पीने में अब इस बात का धियान रखें यह हमारा मैंगो रेडी हो गया अब हम इसे एक ग्रेंडर लेंगे इसके अंदर यह अपना सारा कटा हुआ मैंगो आट कर देंगे इस तरीके से कैना इसे के इस पीष लेंगे इसमोथ पेस्ट बना लेंगे और आपका देख सकते मैं इसे कर्दि mandar कैसरें इसलेकर शोब्त प्रूद रिजर रेंगे हम द Hadi इसे तरीके से इसमें एक भी लांप्स में आए बिल्व हमस्तिम बन चुका है इसी तरीके से अब हमलें इसके आ कर देंगे तो आप देख सकते हैं मैंने इसे पीस लिया आप मैं इसे खोल के दिखाती हूं देख सकते हैं तो यह देख सकते हैं हमारा बिल्कुल पिस चुका है यह हमारा मैंगो शेक मैंगो मिलक्शेक रिडियर हैं अब हम इसे साूफ कटापें गलास में हम इने गलास ले लिया वह इसमें मैं एड कर दोंगे अब देख सकते हैं कितना ठीक है оде पहुआं है मैंने 10 मेंगो रहए बनाया है एक गलास और एक मैंगो आधा में हमारा यह mango shake तयार है हमारा milk mango shake रड़ी है आप देख सकते हैं कितना easy और कितना simple इसे बनाना आप भी इसे जरूर बनाए और try करें और बताए क्यासा बनाए तो आप यह देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही tasty और बहुत ही जल्ली जटपर बन जाता है आप इस गर्मी में बनाएं और पीए और बताएं बहुत ही अच्छा लगता है आप इसे जरूर पीए आप देख सकते हैं बहुत ही चील चील और बेकुल ठंडा ठंडा हमारा mango shake रड़ी है लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू